दोस्तों, मैंने आपको तीन से चार सेट सामाजिक विज्ञान के करवाने का बोला था। पहला सेट हमने कल शाम को करवा दिया था, ये हमारा दूसरा सेट आप अभी देखने वाले हैं। दोस्तों, आने वाला तीसरा वीडियो आपको जल्दी ही मिलेगा, तीसरा सेट का। अब आप सभी दोस्तों इस पर पाँच हज़ार लाइक करवा दीजिए, अगला सेट पाँच हज़ार लाइक होते ही मिल जाएगा। class 10th वाले सभी दोस्तों का स्वागत है। आप सभी दोस्तों ने जिस प्रकार से कमेंट करके मुझे बताया है, कल हमारा जो लाइव वीडियो आया था, लाइव क्लास आई थी, उसमें मैंने आप सभी दोस्तों को बताया था कि मैं आपको तीन से चार सेट बताऊंगा, उनको लगा लीजिएगा सारे के सारे ऑब्जेक्टिव और पूरे के पूरे प्रश्न मैं जो भी छः से लेकर तेईस तक आपको बताने वाला हूँ, सारा का सारा आने वाला है। आप सभी दोस्तों से मैंने बोला था कि आप कमेंट करेंगे तो वीडियो में लेकर आऊँगा, अन्यथा नहीं लेकर आऊँगा। और आप सभी दोस्तों ने, मेरे जितने भी दोस्त हैं, लगभग उस वीडियो पे हमारे कम से कम बीस पच्चीस हज़ार लोग देख चुके हैं उस वीडियो को, और उन सभी दोस्तों ने कमेंट करके मुझे बताया है कि सर जल्दी से जल्दी और भी सेट लेकर आएँ, जल्दी से जल्दी आप डाल दीजिए। तो दोस्तों, आपकी स्क्रीन पर अभी जो दिखाई दे रहा है सेट नंबर दो आपका आ चुका है। इसके बाद में दो सेट और आने वाले हैं। जल्दी से सभी दोस्त जितने भी हमारे लाइव क्लास में जुड़ चुके हैं, आप सभी ने कुछ मैंने क्वेश्चन आपसे पूछे थे, उनके भी आपने सही सही बिल्कुल सटीक आंसर आपने दिए हैं, मतलब तैयारी आपकी बहुत ही बढ़िया है। लेकिन दोस्तों एक बार फिर हम यहाँ पर सेट टू के रूप में यहाँ पर रिवीजन करने वाले हैं, तो जल्दी से सभी दोस्त लाइव क्लास में जुड़ जाइए। हमारे class 10th वाले जितने भी दोस्त जुड़ चुके हैं लाइव क्लास में, आप सभी दोस्तों के मैं कमेंट पढ़ रहा हूँ। और इस वीडियो में जितने भी दोस्त हमारे class 10th वाले जुड़ रहे हैं, वे एक बार अपने सभी class 10th वाले जो पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं, जो अपनी तैयारी को अंतिम रूप देने वाले स्टूडेंट हैं, मतलब ये मान के चले ना, जो भी आपने पाँच से छः महीने में, सात महीने में आपने पढ़ा है, उसका अब हम क्या कर रहे हैं, रिवीजन कर रहे हैं। तो मेरे सभी दोस्त ध्यान देंगे यहाँ पर, एक बार अपने class 10th वाले अपने सभी भाई बहनों को एक बार ज़रूर आप जोड़ेंगे अपने स्टेटस पर और अपने ग्रुप में ज़रूर इस वीडियो की लिंक आप शेयर करेंगे। और उसके बाद में वापस लाइव क्लास में आप सभी दोस्त जुड़ेंगे। और कौन सा दोस्त हमारा कहाँ से जुड़ रहा है, आप सभी जल्दी से मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं आप सभी दोस्तों को पहचान सकूँ कि हमारे दोस्त जितने भी इस चैनल को देख रहे हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, कहाँ से जुड़ रहे हैं, ताकि मुझे पता चले आप जितने भी दोस्त हमारे जुड़ रहे हैं कहाँ से जुड़ रहे हैं। कमेंट कर दीजिएगा अपना नाम और अपना, अ, ज़िले का नाम कर दीजिएगा, ताकि मुझे समझ में आ जाए। चलिए तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। आप सभी ने बहुत अच्छे आंसर दिए थे उस वाले वीडियो में। तो जो दोस्त इस वीडियो को आज पहली बार देख रहे हैं, अ, वीडियोस में जाइएगा या डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, हमने सामाजिक विज्ञान का एक और वीडियो डाल दिया है, आपको मिल जाएगा। चलिए बिना देर किए हम स्टार्ट करते हैं। और मैं आपको बता देता हूँ, मैंने सभी इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट का कमेंट भी पढ़ लिया है। सभी स्टूडेंट जो थे हमारे इंग्लिश मीडियम वाले, वो कमेंट कर रहे थे कि इंग्लिश मीडियम में भी बताइए, हमें हिंदी मीडियम में समझ नहीं आता है। मैंने आप सभी दोस्तों के कमेंट पढ़ लिए हैं, मैंने आपको आपके कमेंट कमेंट को लाइक भी किया था। अब सभी इंग्लिश मीडियम वाले सभी बच्चे ध्यान से सुनना, मैं आपके लिए अगला वीडियो लेकर आने वाला हूँ। कुछ आप लोगों के लिए मैं कर रहा हूँ, पूरा का पूरा मैं दो तीन सेट आप लोगों को भी बता दूंगा, ठीक है। तो बिल्कुल आप निश्चित रहें, जितना समझ में आए हिंदी में समझने की कोशिश करें कि जैसे फ्रांस में किस छवि सिक्कों और डाक टिकट पर अंकित की गई, ठीक है। तो इसमें आपका राइट राइट आंसर क्या हो जाएगा? मरियान। मरियान आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में इनमें से किस राज्य में काली मृदा मुख्य रूप से पाई जाती है? तो महाराष्ट्र, ठीक है, ब्लैक शोल। आगे देखेंगे कि कौन सा मामला पारिवारिक कानून से संबंधित है, तो इसमें आपका वैवाहिक और तलाक, दत्तक ग्रहण, वंशानुक्रम, इसमें आपका राइट आंसर होगा सभी, ठीक है। द्विदलीय शासन व्यवस्था अमेरिका में है। चलिए आगे अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित पड़ोसी देशों में से मानव विकास के लिहाज से किस देश की स्थिति भारत से बेहतर है? तो दोस्तों इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा श्रीलंका। श्रीलंका आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में इसमें अगला क्वेश्चन देखेंगे कि सिंहली की श्रीलंका में कब राजभाषा घोषित किया गया? सिंहली को श्रीलंका में कब राजभाषा घोषित किया गया? तो ये उन्नीस सौ छप्पन इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। जिस प्रकार मैंने आपसे उसमें आपको क्वेश्चन पूछे थे, उसी प्रकार इसमें भी मैं आपसे क्वेश्चन पूछने वाला हूँ कि वस्तुओं की गुणवत्ता प्रतीक को कहते हैं। इसका आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पहले का उत्तर बताना है, दूसरे का बताना है, ठीक है। कि छपाई के लिए कंपोज करने वाला क्या कहलाता है और वस्तुओं की गुणवत्ता के प्रतीक को क्या कहते हैं। ये दोनों क्वेश्चन के आंसर आप मुझे बताएंगे, ठीक है। पहले जैसे आंसर आप लोगों ने बताया था उसी प्रकार अब भी बताना है। और भारत का सबसे पुराना तेल उत्पादक राज्य असम है। और गुजरात में कृषि वस्त्र उद्योग में स्थापित किया गया सूरत में। और मेक्सिको ओलंपिक हुआ उन्नीस सौ अड़सठ में। और बैंक पर देने वाले ब्याज में ऋण पर अधिक ब्याज लेते हैं, ठीक है, जमा। और इस खालिस्तान में आप क्षेत्र के श्रमिक वस्तुओं का उत्पादन नहीं करते, तृतीयक, ठीक है। देखिए आंसर तो वहाँ पर आपके लिखे थे, लेकिन बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जिनको मैंने थोड़ा सा क्या ऐसे ही लिखा उसको, तो आप लोगों को मुझे पता है वो सूझ नहीं पड़ेगी उसमें, ठीक है। तो आप लोग मुझे आंसर बताएंगे दोनों खालिस्तान के। और भी आगे भी मैं क्वेश्चन पूछने वाला हूँ आपसे, जो दोस्त कमेंट करके बताएंगे राइट आंसर मैं आपको कमेंट बॉक्स में ही सेंड करूँगा, उसका क्या आएगा, ठीक है, दोनों खालिस्तान के। उस वीडियो में मैंने आपसे आंसर पूछे थे और आपने बहुत अच्छे जवाब दिए हैं। देखिए हमारे दो सेट हो चुके हैं, तीन और चौथा सेट, तीसरा और चौथा सेट जल्दी ही आपको मिलेगा। तो जो दोस्त हमारे चैनल से पहली बार जुड़ रहे हैं, आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा।
चलिए दोस्तों तो देखते हैं जोड़ी। जोड़ी में ला देता हूँ विकसित देश। तो दोस्तों आप सभी जानते हैं विकसित देश तो अमेरिका है, अपना देश विकासशील है। काला हिरन, काला हिरन है संकटग्रस्त। और विभिन्न साम-, सामाजिक समूह के बीच सत्ता की साझेदारी, तो इसमें आप लगाएंगे सभी दोस्त सामुदायिक सरकार। नगर निगम, इसको लगाएंगे आप सभी दोस्त मेयर। और जन सामान्य के हितों को बढ़ावा देने वाला संगठन, तो इसमें आपका आएगा लोक कल्याणकारी हित समूह। और विदेश में निवेश करने वाली भारतीय कंपनी, कंपनियां, ये क्या है? टाटा मोटर्स, इंफोसिस, रैनबैक्सी। ठीक है, चलिए आगे हम देखने वाले हैं दोस्तों यहाँ पर एक शब्द एक वाक्य में उत्तर। सभी दोस्तों यहाँ पर देखेंगे कि गुण 1861 में किसको एकीकृत इटली का राजा घोषित किया गया। जल्दी से आप सभी दोस्त देखेंगे यहाँ पर साथ के साथ क्वेश्चन के आंसर। ठीक है, देखिए 1861 में किस देश को एकीकृत इटली, इटली का राजा घोषित किया गया? इमंडा द्वितीय, इमंडा द्वितीय को किया गया था। ठीक है, और बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो आप सभी जानते हैं कोसी नदी को। ठीक है, बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है दोस्तों? तो यहाँ पर जो बंगाल का शोक है, ठीक है, बिहार का शोक कहलाती है कोसी नदी, तो बिहार का शोक, सॉरी, कोसी नदी, जो कोसी नदी है वो बिहार का शोक कहलाती है, लेकिन बंगाल का शोक जो कहलाती है वो कहलाती है दामोदर। ठीक है, दामोदर नदी, राइट आंसर हो जाएगा दामोदर नदी। ठीक है, और पहले वाले में जो 1861 में किसको एकीकृत इटली का राजा घोषित किया गया, तो यहाँ पर देखिएगा क्या लिखेंगे आप, ई छोटी ई है, माँ है, आपको देखने में थोड़ी दिक्कत आ रही होगी, इमे नु एल, इमेनुएल। ठीक है, द्वितीय पीछे लिख लेना, कोई दिक्कत नहीं है, इमेनुएल आपका राइट आंसर हो जाएगा। और इसमें बंगाल का शोक किस नदी को? दामोदर नदी को। और भारतीय जनसंख्या का मूल आधार क्या है? कृषि। और कच्छ की खाड़ी में कौन सा बंदरगाह स्थित है? तो इसमें आपका हो जाएगा कांडला बंदरगाह। ठीक है, कांडला बंदरगाह आपका राइट हो जाएगा। और लोकतंत्र किस तरह उत्तरदायी, जिम्मेदार व वैध सरकार का गठन करता है? ठीक है, तो यहाँ पर आप सभी दोस्त देखेंगे तो इसमें आप लिख सकते हैं कि लोकतंत्र किस तरह उत्तरदायी, जिम्मेदार व वैध सरकार का गठन करता है। तो सरकार जनता के लिए क्या होती है? जवाबदेही हो। ठीक है, ऐसा इसमें आ जाएगा। और हिंद स्वराज पुस्तक किसने लिखी? तो इसमें आप महात्मा गांधी लिख लगा देना। और दो, दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे गिरमिटिया किसे कहा जाता है? तो गिरमिटिया का मतलब दोस्तों होता है एग्रीमेंट। ठीक है, एग्रीमेंट आप लगा सकते हैं, एग्रीमेंट। ठीक है, जिसमें क्या ये जो अंग्रेज थे वो जनता से क्या करते थे, जो भी उनकी जायदाद वगैरह होती थी, ज़मीन वगैरह होती थी, उसके कागज़ों पर ज़बरदस्ती अंगूठा का निशान लगवाते थे, एग्रीमेंट वगैरह करवाते थे। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं सत्यफत्य।
चलिए दोस्तों, तो यहाँ पर अब देखिएगा सत्य असत्य, किसी प्रकार के सत्य असत्य में आपको गलती नहीं करना है, सभी दोस्त ध्यान से देखिएगा। अगला सेट आपको जल्द मिलेगा, आपको बार बार कर, कमेंट करने की आवश्यकता नहीं है, जल्दी ही इसी टाइम पर आपको अगला सेट मिल जाएगा। बस आप तो इन सेटों को लगा लीजिए, और भी इसके अलावा भी आप पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ऐसा नहीं मैं मना नहीं कर रहा हूँ पढ़ने से, ठीक है, आप पढ़ सकते हैं, लेकिन आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है तो इनको ज़रूर लगा कर जाइएगा, इनके प्रश्न उत्तर जो मैं बताऊँगा इनको ज़रूर लगाइएगा। देखिए, जे एन टाटा ने जमशेदपुर में पहला सूती वस्त्र उद्योग चलाया, लगाया, ठीक है, तो असत्य होगा। और गुटेनबर्ग के पिता शिक्षक थे, ये भी आपका सत्य हो जाएगा। उसके बाद में भारतीय वन्य जीव अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में लागू किया गया, ठीक है, सत्य। और सऊदी अरब में धार्मिक अल्पसंख्यकों को आज़ादी नहीं है, तो ये भी आपका सत्य है। और कोपरा केवल सामानों पर लागू होता है, असत्य। और चोरी चौरा की घटना 1921 में हुई थी, ठीक है, तो यहाँ पर भी ये आपका हो जाएगा असत्य। चलिए दोस्तों, हम बात करेंगे आगे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न मैं आपको बताऊंगा, इनको ध्यान रखिएगा और याद कीजिएगा अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ा है तो। जितने भी दोस्त हमारे class 10th वाले लाइव क्लास में जुड़ रहे हैं, यदि आपने वीडियो को लाइक नहीं करा है तो जल्दी से एक बार सभी दोस्त लाइक ज़रूर करिएगा। जितने ज़्यादा इस वीडियो पर लाइक होंगे उतने ही जल्दी मैं आप लोगों के लिए तीसरा सेट लेकर आने वाला हूं। तो इस वीडियो पर कम से कम हमारे 5000 लाइक होना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है, ताकि मुझे पसंद आए आप लोगों के लाइक, तो मैं आप लोगों के लिए तीसरा सेट बहुत जल्द लेकर आऊँगा। और जो दोस्त चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि मैं आप लोगों के लिए जल्दी से तीसरा सेट लेकर आऊँ। जी हाँ दोस्तों, 5000 लाइक करना है, उसके बाद मैं आपको तीसरा सेट डाल दूंगा। जैसे ही 5000 लाइक होंगे अगला सेट आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए तो जल्दी से 5000 लाइक इस वीडियो पर होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर आप देख सकते हैं, इन क्वेश्चनों को जरूर पढ़िएगा, ये आपकी परीक्षा में छपे आपको मिलेंगे। दो दो नंबर के सभी प्रश्न हैं कि अवर्गीकृत वन किसे कहते हैं, इन सभी को आप देख सकते हैं। पीडीएफ या इसका फोटो या इमेज मैं आपको टेलीग्राम पर सेंड कर दूंगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 13, 14 सभी देख सकते हैं आप, ठीक है। 15, उसके बाद 16 भी आपको दिखाई दे रहा है, 17 भी दिखाई दे रहा है, 18 आपको दिखाई दे रहा है। उसके बाद देख सकते हैं आप, ठीक है, 23 तक सभी प्रश्न आपको देखने को मिल रहे हैं। और हमारे दोस्तों का कमेंट आ रहा था कि जो मानचित्र है उसके ऊपर भी आप जल्दी से एक वीडियो बनाएं, तो मानचित्र के मैं ऊपर जल्दी ही वीडियो लेकर आने वाला हूं। तो जो जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। मानचित्र के ऊपर मैं वीडियो बनाऊंगा जल्दी। देखिए क्वेश्चन नंबर आप देख सकते हैं बीस में आपको मानचित्र में ही दर्शाना है कि डिगबोई कहाँ पड़ता है, रानीगंज कहाँ है, मुंबई हाई कहाँ पर पड़ता है, ठीक है, और बंगाल की खाड़ी, अरब सागर, कच्ची की खाड़ी, सिंगरौली, ये कहाँ पर मानचित्र में दर्शाना है, कैसे दर्शाते हैं, इसके ऊपर मैं वीडियो बनाने वाला हूँ, ठीक है। और भी हमारे जो दोस्त हैं ऐसे जिनको मानचित्र में दर्शाना नहीं आता है तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा, ठीक है। मिलते हैं हम अगले वीडियो में तीसरे सेट के साथ। जल्दी से जल्दी पाँच हज़ार लाइक होना चाहिए, जल्दी ही उससे अगर जल्दी होगा या जैसे ही पाँच हज़ार लाइक इस वीडियो पर होगा, मैं आपको जल्दी ही तीसरा सेट प्रोवाइड करवा दूंगा। जैसे ही पाँच हज़ार लाइक होंगे मैं करवा दूंगा, ठीक है। तो जल्दी से इतना काम आप सभी करेंगे। धन्यवाद। जल्दी से जल्दी शेयर करें, पाँच हज़ार लाइक करवाएं।